हेलो गाइस, दोस्तों अगर आप भी अपना एक सपनों का घर बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं दोस्तों, तो आज का ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो के अंदर मैं जो बातें आपको बताऊंगा वो 99% जो है वो सारी बातें सच होगी दोस्तों, और वो आपसे देखते ही देखते जो है आप अपनी बिल्डिंग के साथ में बहुत बड़ा जो है स्कैम कर लोगे। तो दोस्तों अगर आप चैनल के ऊपर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर देना। आप देख रहे हैं Archinteriors by Ramesh Tatiwal. चलेगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ठेकेदार जो है वो आपको बेतुकी बातें करके और आपकी बिल्डिंग की स्ट्रेंथ के साथ में बहुत बड़ा एक स्कैम कर देता है। और वो स्कैम कैसे करता है दोस्तों, और आप भी मेरी बात से एग्री करेंगे। दोस्तों आपने देखा होगा कि जब आपका सिविल construction का वर्क चल रहा है तो ठेकेदार आपसे बोलेगा कि सर आपके आर्किटेक्ट ने बिल्डिंग के अंदर बहुत ज्यादा सरिया यूज किया हुआ है, इतना अगर 20 एम का सरिया है तो 16 करवा देगा, अगर 16 एम का सरिया है तो आपको 12 एम करवा देगा। दोस्तों वो आपसे कहेगा कि सर आप कौन सी छह मंजिल की बिल्डिंग बनाने जा रहे हो जो आप इतने कॉलम के इतने फुटिंग्स के साइज इतने बड़े कर रहे हो, कॉलम में स्टील इतना ज्यादा आप इसमें यूज कर रहे हो। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आप मेरी बात से एग्री भी करोगे, और अगर आपकी बिल्डिंग आपका construction का वर्क चल रहा है तो आपके साथ में ये जो घटना घटित हो चुकी होगी। और अगर दोस्तों अगर आपके साथ में ये घटना घटित नहीं हुई है तो आप बहुत ज्यादा लकी हो। अगर आप ये वीडियो वॉच कर रहे हो तो आप दोस्तों अपनी बिल्डिंग की स्ट्रेंथ के साथ में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज मत करो, क्योंकि जब एक बिल्डिंग की स्ट्रेंथ या स्ट्रक्चर डिजाइन जब होता है, जब हम खुद जो है एक बिल्डिंग का स्ट्रक्चर डिजाइन करवाते हैं तो स्ट्रक्चर डिजाइन के अकॉर्डिंग ही कॉलम के अंदर ये स्टील जो है पूरा फाउंडेशन में, रेनफोर्समेंट में, स्लैब के अंदर पूरा डिटेलिंग वगैरह जो है हम उसको यूज करते हैं। क्योंकि बिल्डिंग का जो स्ट्रक्चर लोड है वो एक ठेकेदार आपको कैसे बताएगा कि अब बिल्डिंग के अंदर वो कितना स्ट्रक्चर लोड लेगा या नहीं लेगा। वो अपनी मेन पावर, अपनी लेबर कॉस्ट को बचाने के लिए आपके बिल्डिंग के साथ में बहुत बड़ा कॉम्प्रोमाइज कर देता है और आप भी उसे हंसते हंसते उसे एक्सेप्ट कर लेते हो, क्योंकि आपको उस चीज के अंदर एक छोटा सा एक फायदा वो कॉन्ट्रैक्टर आपको दिखाता है कि आपके बिल्डिंग के अंदर स्टील, दोस्तों ध्यान से सुनिएगा कि आपके बिल्डिंग के अंदर स्टील जो है वो काफी ज्यादा यूज हो रहा है। तो दोस्तों आपको उन बातों पे ध्यान नहीं देना है। और आपकी बिल्डिंग की अगर स्ट्रेंथ की अगर मैं बात करूं तो आपकी बिल्डिंग की स्ट्रेंथ को वो ठेकेदार से ज्यादा बेटर एक कंसल्टेंट, एक आर्किटेक्ट या एक स्ट्रक्चर डिजाइनर उस बात को समझेगा और उसके अकॉर्डिंग ही आपको साइट के ऊपर ड्राइंग्स जो है वो बना करके देगा। तो गाइज ये जो मैंने बात आपको बताई है, और ये हो सकता है कि आपके साथ में भी ये ट्रेजेडी जो है, अगर ये घटना आपके साथ में घटित हुई है दोस्तों, तो आप थोड़ा सा इन सब चीज़ों से अवेयर होकर के चलें, क्योंकि बिल्डिंग के अंदर जब स्टील लगता है दोस्तों तो वो स्टील जो है कोई भी आर्किटेक्ट या कंसल्टेंट जो है वो अपने घर पर नहीं लेके जाता है, वो आपकी बिल्डिंग में लगता है। उसको कम या ज्यादा लगने से उस स्ट्रक्चर इंजीनियर को, आर्किटेक्ट को या कंसल्टेंट को कोई फायदा नहीं होता है। वो सब जो फायदा है वो आपकी बिल्डिंग की स्ट्रेंथ को बनाए रखने के लिए वो स्टील को यूज किया जाता है। तो गाइस एक छोटी सी बात आपको जो है मैं आज बताता हूँ कि जैसे आपके बिल्डिंग के अंदर अगर कॉलम की फुटिंग साइज, अगर एज पर ड्राइंग अगर फुटिंग का साइज सिक्स बाई सिक्स का अगर दिया हुआ है, तो दोस्तों हम जब जाकर के साइट के ऊपर देखते हैं तो वहां पे कई बार फुटिंग का साइज हमें चार बाई चार का मिलता है, तीन बाई चार का मिलता है। और जब मैं अगर क्लाइंट से बात करता हूँ कि सर ये जो है इसका फुटिंग साइज इतना कम कैसे हो गया, तो बोला यार हमारे ठेकेदार जी ने उसको करवा दिया है। और उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक है साहब, कहाँ दिक्कत आएगी आपको, चार मंजिल बनाओ आराम से, कहीं प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो दोस्तों एक छोटी सी चीज है, मतलब एक कॉलम की फाउंडेशन को छोटा करने से किसको फायदा होने वाला है दोस्तों, उसको जो फायदा है वो लेबर पार्ट का फायदा होगा और वो जो फायदा है वो कॉन्ट्रैक्टर को होगा, ना कि आपको।
छोटी सी एक और सेकंड चीज जो है, अगर आपके स्लैब के अंदर अगर आपका शटरिंग का वर्क चल रहा है और अगर स्टील रेनफोर्समेंट का वर्क चल रहा है, तो वहां पे भी जो स्टील के जब ड्राइंग वगैरह जो है कंसल्टेंट हमें देते हैं और हम साइट के ऊपर जब उसे एग्जीक्यूट करवाते हैं, तो वहां पर भी जो कॉन्ट्रैक्टर जो है वो क्या करेगा, बेतुकी बातें करेगा क्लाइंट के साथ में, बोले सर आपने इतना सरिया लगवा दिया है, देखो आप यहाँ बीस एमएम का सरिया था, यहाँ सोलह एमएम की जरूरत थी, यहाँ तो बारह एमएम से ही काम चलता था सर, यहाँ तो चार सरिये से ही काम चल जाएगा, आपको छह सरिये लगाने की कहाँ जरूरत पड़ रही है। कैंटिलीवर पार्ट के अंदर सर क्या जरूरत है अपने को यहाँ पे डाउन बीम लगाने की, या इस तरह से अपन स्लैब बीम में ही काम चला सकते हैं। डाउन बीम करने से जो है वो कतराते हैं। दोस्तों आपकी जब भी स्लैब का अगर आपकी साइट पे कंडीशन है दोस्तों, तो आपको डाउन बीम लटक बीम आपको लगानी ही लगानी है दोस्तों, क्योंकि वो आपकी बिल्डिंग की स्लैब को स्ट्रेंथ देने का काम करते हैं। स्लैब बीम से दोस्तों कोई स्ट्रेंथ नहीं आती है। तो वो क्या करेगा दोस्तों, वो आपको बोलेगा सर आप बीम लगाओगे तो उसमें आपका एक्स्ट्रा स्टील लगेगा, सर एक्स्ट्रा स्टील लगेगा आपका लगेगा, हम मानते हैं कि वो एक्स्ट्रा स्टील लगता है, लेकिन वो बेनिफिट आपके लिए, आपकी बिल्डिंग की स्ट्रेंथ के लिए। अगर आप उसको बीम को अवॉइड करके फ्लैट बीम अगर यूज करते हो तो दोस्तों उसका जो बेनिफिट है वो बेनिफिट सीधा सीधा कॉन्ट्रैक्टर को जाएगा। कैसे? उसका शटरिंग जो है, शटरिंग की कॉस्ट बच जाएगी, पहली चीज ये, कॉन्क्रीटिंग की कॉस्ट उसकी बच जाएगी, स्टील रेनफोर्समेंट के अंदर जो लेबर लगती है लेबर पार्ट उसका सेव हो जाएगा। मतलब कि टोटल जो बेनिफिट है वो कॉन्ट्रैक्टर को है। तो दोस्तों मैं उन सभी कॉन्ट्रैक्टर की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे कॉन्ट्रैक्टर होते हैं जो एज पर ड्राइंग काम करते हैं, सब ड्राइंग को समझ करके उसके अकॉर्डिंग ही बिल्डिंग का बनाते हैं, और कई सारे ऐसे कॉन्ट्रैक्टर होते हैं जो अपनी मैन पावर को सेव करने के लिए जो है वो आपकी बिल्डिंग के साथ में कॉम्प्रोमाइज करवा देते हैं। तो दोस्तों आपको जब आपका कॉन्ट्रैक्टर बोलेगा कि सर छत के अंदर जो है वो आर्किटेक्ट साहब ने जो है बहुत ज़्यादा स्टील दे दिया है, देखिए सर कितना स्टील लगा दिया है, कहीं पे छह सरिया आ रहा है, कहीं पांच सरिया आ रहे हैं, कहीं बीस एमएम का सरिया आ रहा है, कहीं सोलह एमएम का सरिया आ रहा है। तो दोस्तों वो क्या करेगा, सोलह एमएम का सरिया है तो उसको बारह एमएम करवा देगा, बीस एमएम का सरिया है तो उसको सोलह एमएम करवा देगा। छत के अंदर अगर आपने टेन एमएम का बार सजेस्ट किया हुआ है तो उसको एट एमएम का करवा देगा। तो दोस्तों वो सब चीजें जो है हमें साइट के ऊपर हमें देखते हुए आया, कई सारी चीजें ऐसी हो जाती है, लेकिन लास्ट में जाकर के पार्टी बोलती है कि सर ठीक है चलने दो इसको, जो हो गया उसको क्या खुलवाना वापस करना। दोस्तों आपको हम इन सब चीजों से आपको अवेयर रहना है, आपको पहले ध्यान रखना है कि आपकी बिल्डिंग के अंदर इस तरह की कोई भी चीजें निकल करके नहीं आए। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि हमारी साइट के ऊपर हम जब वर्किंग करते हैं तो उसका एक एग्जांपल आपको दिखाता हूं कैसे हम स्टील का रेनफोर्समेंट करते हैं। आपके बीम जो है, बीम के अंदर आपका स्टील कैसे बनता है, क्या इसकी लैपिंग होती है, कैसे इसके अंदर जो बीम जहां पे एंड होता है तो वहां पे उसको बैंड लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, वो सब चीज आज वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस वीडियो के अंदर आपको पूरा रेनफोर्समेंट का पूरा वर्क आपको कंप्लीट होता हुआ दिखेगा। इसके अंदर बीम जंक्शन जहां पे भी दिख रहा है आपको, बीम के एंड के अंदर पूरा एल से उसको हमने खत्म किया हुआ है। दोस्तों एक बड़ा जो है मैं देख रहा हूँ आज के टाइम के ये काफी मैंने साइट के ऊपर देखा है, तो वो बीम के अंदर जो एल लगाते नहीं है उसको वहीं से उसका स्टील कट कर देते हैं, और कट करने के बाद सर आपका स्टील कम था या वो ज्यादा था, इस चक्कर में हमने बैंड इसको नहीं लगाया है। तो दोस्तों जब तक स्टील के अंदर आप बैंडिंग नहीं लगाओगे तो आपका जो कंप्रेशन जॉइंट है वो आपस में क्लब नहीं हो पाएगा, वो मर्ज नहीं हो पाएगा, इसलिए इसको बैंड लगाना काफी ज्यादा जरूरी होता है।
तो दोस्तों आप देखते हैं कि स्टील के अंदर जो रेनफोर्समेंट किया हुआ है, उस रेनफोर्समेंट के अंदर भी जो इसकी स्पेसिंग है, गैपिंग है, वो स्ट्रक्चर कंसल्टेंट ने जो ड्राइंग दिया है उस ड्राइंग डिटेल के अकॉर्डिंग ही उसके अंदर स्पेसिंग यूज की है। अगर टेन एमएम का बार है तो टेन एमएम का बार है, अगर एट एमएम का बार साइज किया है तो एट एमएम का बार है। वन वे है टू वे स्लैब है, वो एज पर ड्राइंग डिटेल के ही हम साइट के ऊपर पूरी वर्किंग करते हैं। अगर आप देखोगे स्लैब के अंदर जो है बॉटम्स के अंदर कवर ब्लॉक लगाए हुए हैं। दोस्तों कवर ब्लॉक का एक बहुत बड़ा एक रोल होता है स्लैब कास्टिंग के अंदर। दोस्तों पहले मैं बात करूंगा कि वो जो कॉन्ट्रैक्टर है वो कॉन्ट्रैक्टर आपको स्लैब के ऊपर भी मिसगाइड करता है। अगर आपकी स्लैब की थिकनेस है दोस्तों तो मिनिमम जो है अगर आप रेजिडेंशियल बना रहे हैं तो आपकी स्लैब की थिकनेस फाइव इंचेस दोस्तों होनी चाहिए आफ्टर कंपेक्शन। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके स्लैब की जो थिकनेस है कम से कम पांच इंची होनी चाहिए। अगर आप कमर्शियल के अंदर बना रहे हो तो कमर्शियल के अंदर आपको मिनिमम स्लैब की जो थिकनेस है वो सिक्स इंचेस होनी चाहिए। दोस्तों वो क्या करेगा, चार इंच की थिकनेस आपको बना देगा। तो उससे क्या होगा कि उसका जो मेन पावर है वो सेव हो जाएगा, मटेरियल में भी आपकी सेविंग होगी दोस्तों। लेकिन उस चीज का क्या फायदा जब आपकी बिल्डिंग की स्ट्रेंथ के साथ में कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। तो गाइस सबसे लास्ट के अंदर जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको जब भी अपनी कॉन्क्रीटिंग का वर्क आप करने वाले हो तो एक अच्छी कॉन्क्रीट को बनाने के लिए हमें तीन चीजों का हमें ध्यान रखना होता है। दोस्तों पहली, सीमेंट जो है वो हमें अच्छी क्वालिटी का सीमेंट हमें यूज करना है, उसका बैच वगैरह आपको चेक करना है कि पुराने स्टॉक का तो नहीं है सीमेंट अपने पास में। चाहे आप मैं किसी ब्रांड की बात नहीं करूंगा, चाहे आप अंबुजा की बात करें, अल्ट्राटेक की बात करें, बिनानी करें, श्री की करें, किसी भी करें चीज में एक अच्छी बैच की सीमेंट आपको चाहिए। दूसरी चीज जो है दोस्तों, अगर आप एक कंक्रीट बना रहे हो तो दोस्तों आपको कंक्रीट के अंदर एक बजरी का काफी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। और वो कैसा रोल होता है दोस्तों, अगर आपकी कंक्रीट आप बना रहे हो और अगर आपने उसके अंदर बारीक बजरी आपने यूज ले ली तो दोस्तों आपकी अच्छी कंक्रीट बनकर के सामने नहीं आएगी। आपको उसके अंदर जो है एक मीडियम दानेदार आपको बजरी की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, एक मीडियम दानेदार बजरी होनी चाहिए। तीसरी चीज दोस्तों कि आपके लिए जो ग्रिट है, वो ग्रिट मतलब आपकी जो रोड़ी है वो रोड़ी की क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए, कहीं पे पोरस वगैरह रोड़ी नहीं होनी चाहिए, उसकी स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए, वो भी आपको चेक करके यूज लेना है। इन तीनों का जो मिक्स है वो प्रॉपर आपको एक अच्छे कंक्रीटिंग या फिर अपने पास में मेजर, मेजर करके अपने पास में और एक अच्छा कंक्रीट आप बनाइए और अपने स्लैब को कास्ट कीजिए। तो गाइज अगर आपको ये कंटेंट अगर अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों अगर अभी तक आप लास्ट तक इस वीडियो के अंदर बने हुए हो तो दोस्तों चैनल के ऊपर अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए। Thank you guys, thank you for watching me. जय हिंद, जय भारत।